मैंने बताया था, देखो Photoshop को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक होता है बेसिक, एक होता है एडवांस। बेसिक में हम कवर करते हैं सारे टूल्स और छोटे-छोटे होमवर्क जो कि कंप्लीट आपका हो चुका है, ठीक है। अब हमारा आज से स्टार्ट होगा एडवांस पार्ट ऑफ Photoshop, जिसमें कि हम सारे असाइनमेंट्स देखेंगे वन बाय वन, ठीक है। तो अभी यहाँ पर जो सबसे पहला हमारा असाइनमेंट होगा that is collage. सबसे पहला असाइनमेंट क्या है? Collage. Collage से क्या मतलब होता है? Collage से मतलब होता है कलेक्शन ऑफ इमेजेस। इमेजेस का कलेक्शन ही Collage कहलाता है, राइट। अब देखो किस तरीके से स्टार्ट हमें करना है Collage बनाना। एक तो ये कि Collage बनाने के लिए हमें बहुत सारी इमेजेस चाहिए, मल्टीपल इमेजेस चाहिए। तो हम क्या करते हैं, जब एक बार में एक से ज़्यादा इमेज लेते हैं तो वो इमेजेस अलग-अलग टैब में आ जाती हैं, राइट। जैसे हम फाइल में गए, हमने किया ओपन, और यहाँ से जैसे कोई भी दो इमेजेस हमने सेलेक्ट की। फॉर एग्जांपल मैंने एक इमेज यहाँ से ये इमेज ले ली, एक मैंने ये वाली इमेज ले ली, दो इमेजेस मैंने ली। तो जब दो इमेजेस को सिलेक्ट करके ओपन करेंगे तो क्या होगा, दोनों फाइल, दोनों इमेजेस अलग-अलग टैब के अंदर खुल जाएंगी, ठीक है। जबकि Collage बनाने के लिए हमें क्या करना है, Collage बनाने के लिए एक ही फाइल में हमें बहुत सारी फोटोज चाहिए। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम जाएंगे फाइल के अंदर स्क्रिप्ट में, और हम यूज़ करेंगे load files into stack. Keep making your notes, notes आपको बनाने हैं। फाइल में जाना है, स्क्रिप्ट में जाना है, लोड फाइल इनटू स्टैक करना है। इससे क्या होगा, इससे हम मल्टीपल इमेजेस को एक ही फाइल में लेयर वाइज ला सकते हैं। अभी जो फाइल मैंने ओपन की हुई है इनको मैं बंद कर देता हूँ, इनका मेरा कोई यूज़ नहीं है। फाइल में जाते हैं, स्क्रिप्ट में जाते हैं, लोड फाइल इनटू स्टैक पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ से कर लेंगे ब्राउज। अब डिपेंड करता है Collage आपको किस टॉपिक के ऊपर बनाना है, कोई भी टॉपिक हो सकता है। आप बर्ड्स को लेके कोई Collage बना सकते हो, एनिमल्स को लेके Collage बना सकते हो, ठीक है। स्पोर्ट्स को लेके आप Collage बना सकते हैं, हॉलीवुड बॉलीवुड के ऊपर कोई Collage बना सकता है, किसी भी टॉपिक के ऊपर Collage बना सकते हैं, राइट। फिलहाल मैं यहाँ पर बच्चों को लेके एक कोलाज बना देता हूँ, छोटे से बच्चों को लेके। तो हमें क्या करना है, इमेजेस सेलेक्ट करनी है। अब देखो इमेजेस सेलेक्ट करने के लिए फॉर एग्जांपल मैंने एक इमेज सेलेक्ट की, शिफ्ट के साथ अगर मैं यहाँ लास्ट में क्लिक कर दूँ तो क्या होगा, इन बिटवीन जितनी भी इमेजेस होंगी सारी सिलेक्ट हो जाएंगी। आपको सारी नहीं चाहिए, इसमें से कुछ कुछ चाहिए तो फिर आप कंट्रोल के साथ आप क्लिक करेंगे, कंट्रोल के साथ जो जो इमेज आपको चाहिए वो आप क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी इमेजेस मैंने ले ली कोलाज के लिए। ये वाली इमेज भी मुझे चाहिए, जो भी इमेजेस चाहिए उनको सेलेक्ट कर लो। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद अब हमें क्लिक करना है ओके। ओके पे क्लिक करेंगे, इधर यहाँ पे ओके कर देंगे। तो अब क्या होगा, जितनी भी इमेजेस हैं वो सभी एक ही फाइल में लेयर वाइज आती चली जाएंगी। ये देखो सारी इमेजेस हमारे पास आ चुके हैं। इन दो इमेजेस का साइज थोड़ा सा मुझे कुछ ज़्यादा बड़ा लग रहा है, इन दोनों को सिलेक्ट कर लेते हैं। कंट्रोल टी मैंने किया, साइज़ थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। लगभग सभी का साइज़ थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। सारी लेयर को कैसे सिलेक्ट करेंगे, इसको क्लिक किया हमने, शिफ्ट के साथ लास्ट वाली लेयर को क्लिक किया तो इन बिटवीन सारी लेयर हमारी सिलेक्ट हो चुकी हैं। कंट्रोल टी हमने किया, कंट्रोल टी से क्या होगा, साइज़ थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं। ठीक है, अब इन इमेजेस को मैं ऐसे उठा के रख लूँगा अलग अलग तरीके से। ये इमेज को यहाँ पे रखना है, इसको इधर रख लो उठा के, इसको मैं यहाँ पे रख सकता हूँ, इसको इधर, इसको इधर। लेयर का ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, ऊपर नीचे। किसी भी लेयर को, किसी भी इमेज को कंट्रोल टी करके क्या कर सकते हैं, कंट्रोल टी करके छोटा किया जा सकता है। ये इमेज इधर, ये इमेज इधर रख लेते हैं, इसके पीछे एक इमेज है, इसको यहाँ पर रख लेते हैं, कुछ ऐसे, कुछ इसको ऐसे सेट करते हैं। इमेज का कुछ पार्ट एक्स्ट्रा है तो सिंपल रेक्टेंगल लिया, सिलेक्शन बनाया, डिलीट कर दिया, कंट्रोल डी, डी सेलेक्ट हो गया है जी। इस इमेज को मुझे थोड़ा लेफ्ट हैंड साइड में रखना है तो इसको फ्लिप कर सकते हैं। फ्लिप करने के लिए क्या करेंगे, कंट्रोल टी किया, राइट क्लिक किया और यहाँ से कर देंगे फ्लिप हॉरिजॉन्टल, और इसको उठा के मैं इधर की तरफ रख लेता हूँ कुछ ऐसे।
तो कोलाज क्या होता है जी? कलेक्शन ऑफ इमेजेस। तो हमने इमेजेस को क्या किया, एक जगह इकट्ठा कर लिया है, एक जगह कलेक्ट कर लिया है, ठीक है। तो हम इसको, हम इसको एक कोलाज कह सकते हैं, कलेक्शन ऑफ इमेजेस। क्लियर है बात? अब आपकी मर्जी है आपको और किस तरीके से रखना है। थोड़ा सा मैं इसको रोटेट करके इसमें स्ट्रोक और शेडो भी अप्लाई कर देता हूँ। साइज थोड़ा सा छोटा किया, इसको ऐसे रख लेते हैं जी। ये इमेज हमारे पास है, इसको हमने ऐसे रखा, इसको पीछे ही रखते हैं। कंट्रोल टी, कंट्रोल टी करो, राइट क्लिक, इसको भी मैं इधर की तरफ फ्लिप करा देता हूँ और इसको हम कुछ ऐसे रोटेट करके रख लेंगे। ये इमेज सबसे पीछे हम रख लेते हैं कुछ ऐसे। तो ये कहलाता है हमारा क्या, collage, collection of, collection of images. अब जैसे हमें यहाँ पे क्या करना है, कुछ स्ट्रोक वगैरह अप्लाई करना है, तो कोई भी एक इमेज हम ले लेते हैं, इस पे हमें स्ट्रोक और शेडो कुछ अप्लाई करना है। तो कहाँ जाएंगे, एफ एक्स में जाना है, एफ एक्स में जाएंगे और स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे, ठीक है। स्ट्रोक पे गए और कौन सा कलर लेना है स्ट्रोक का, वो कलर यहाँ से ले सकते हैं। वाइट कलर मैंने लिया, ये साइज़ है, यहाँ पे साइज़ हम इंक्रीज़ कर सकते हैं स्ट्रोक का। अब डिपेंड करता है स्ट्रोक की जो थिकनेस है वो आप कहाँ पे चाहते हैं। आउटसाइड करेंगे तो ये, ये बाहर की तरफ जाएगा, आउटसाइड, इनसाइड, सेंटर।
आप ऐसे कुछ कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ ड्रॉप शेडो, ये इसकी शेडो आ जाएगी। शेडो को भी आप अपने हिसाब से थोड़ा सा बैलेंस कर सकते हो जहाँ पे भी आपको रखना है। तो ये शेडो हमने यहाँ पे अप्लाई की, ठीक है ना। तो एक ये लेयर स्टाइल एक तरीके से हमने इसके ऊपर लगा दिया। अब यही सेम लेयर स्टाइल मुझे बाकी सारी लेयर्स के ऊपर भी चाहिए, तो हम लेयर स्टाइल को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। लेयर के ऊपर गए, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से मैं कॉपी लेयर स्टाइल कर लूँगा। इस लेयर स्टाइल को हमने क्या किया, कॉपी किया और अब बाकी की सारी लेयर्स को सिलेक्ट किया, राइट क्लिक किया और यहाँ पे पेस्ट लेयर स्टाइल हम इस तरीके से अप्लाई कर देंगे। तो जो स्ट्रोक का और शेडो का जो इफेक्ट है वो बाकी सभी लेयर्स के ऊपर आ जाएगा। तो एक तरीका तो ये हो गया आपका कोलाज बनाने का, राइट। क्लियर है जी यहाँ तक? यहाँ तक किसी बच्चे का कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, सब कुछ क्लियर है?
Yes sir.
ठीक है। अब एक सेकंड तरीका होता है कि हम पहले एक लेआउट बनाएं और उसके अंदर इमेजेस को प्लेस करें। तो कंट्रोल एन, न्यू डॉक्यूमेंट कर लेते हैं। ए फोर का साइज अभी हमने लिया और इसको हम लैंडस्केप में कर लेते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो कोलाज वगैरह होते हैं वो लैंडस्केप में ही होते हैं, है ना। तो साइज़ हमने ए फोर का ले लिया है, उसका जो ओरिएंटेशन है वो हमने लैंडस्केप किया, क्रिएट कर लेंगे। ये पेज हमारे पास आ गया। अब यहाँ पे कोई भी एक लेआउट, कोई भी एक डिज़ाइन आप बना सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, सिंपल एक सर्कल बना देते हैं पहले। सिंपल क्लिक करके ऐसे मैंने ड्रैग किया, ये एक बन गया सर्कल। कलर यहाँ पे कोई भी कलर एक डाल सकते हैं। ऑब्जेक्ट का अलाइनमेंट मुझे चाहिए सेंटर, कंट्रोल ए कर लेंगे और अलाइनमेंट कर लेंगे सेंटर। कंट्रोल डी से क्या हो जाएगा, कंट्रोल डी से हो जाएगा डी सेलेक्ट, राइट। अब यहाँ पे क्या करना है, आ, कोई भी एक शेप लेके मैं घुमा देता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ से ले लेता हूँ मैं एक ट्रायंगल, एक ट्रायंगल मैंने लिया है यहाँ पर कुछ ऐसे, कलर कुछ और कर देते हैं जिससे कि अभी थोड़ा सा वो अलग नज़र आए। और इसको मुझे रखना है सेंटर पे, तो इसको उठा के सर्कल के सेंटर पे मैं ऐसे रख लेता हूँ, राइट। अब मुझे इसको करना है रोटेट, कंट्रोल टी किया, थोड़ा सा इसको और मैं वाइड कर लेता हूँ।
थोड़ा सा मैंने इसको और वाइड कर लिया है, समथिंग लाइक this. अब मुझे इसको करना है रोटेट चारों साइड में। तो रोटेट करने के लिए देखो हमें क्या करना है, इसको कंट्रोल जे करो। कंट्रोल जे से क्या होगा, डुप्लीकेट कॉपी बनेगी। कंट्रोल टी किया, control T four, transformation box, इस एक्सिस को रख लेंगे यहाँ पर और यहाँ पे डालेंगे एंगल। एंगल वो डालना है जो 360 को पूरा पूरा डिवाइड करे। तो यहाँ से मैं ले लेता हूँ अराउंड 45। थोड़ा सा इसको मैं क्या करता हूँ, थोड़ी सी विड्थ को कम कर लेते हैं। विड्थ को थोड़ा सा बस मैंने कम किया है। कंट्रोल जे किया, कॉपी, कॉपी हो गया। कंट्रोल टी किया, एक्सेस को उठा के यहाँ पे रखना है, एंगल डालना है, 45 ले लेते हैं, एंटर प्रेस करेंगे। अब रिपीट कमांड यूज़ करेंगे। रिपीट कमांड क्या होती है, alt control shift T, alt control shift T कर देंगे, वो रिपीट होता चला जाएगा। सर्कल को हम रख लेते हैं सबसे ऊपर, बाकी की जो शेप्स हैं उनको थोड़ा सा मुझे वाइड करना पड़ेगा। सारी लेयर को एक ही साथ मैंने सेलेक्ट किया, कंट्रोल टी किया और यहाँ से इसको हम थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म कर लेंगे, प्रेस कर देंगे एंटर। अभी यहाँ पे देखो क्या करना है, अब एक एक पार्ट के अंदर मुझे इमेज लेके आनी है। तो हमें क्या करना है, सिर्फ फाइल में जाएंगे, प्लेस करा लेंगे, ठीक है। प्लेस एम्बेडेड, कोई भी इमेज आपको चाहिए, इमेज को सिलेक्ट किया, प्लेस करा दिया। अब ये इमेज मुझे क्या करना है, इस सर्कल के अंदर डालनी है, राइट। इसको बोलते हैं क्लिपिंग मास्क। क्लिपिंग मास्क के लिए हमें क्या करना है, देखो दो चीजें हैं, जो इमेज है उसको बोलते हैं कंटेंट और जो पीछे शेप है जिसमें उसको डालना है उसको बोलते हैं कंटेनर। तो ये कंटेंट है, ये कंटेनर है। तो सिचुएशन यही रहेगी, जो कंटेंट होगा वो ऊपर होगा, कंटेनर नीचे होगा। और जो कंटेंट वाली लेयर है वो लेयर आपकी सिलेक्ट होनी चाहिए। आप ऑल्ट कंट्रोल जी करेंगे, ऑप्शंस यही लेयर के पॉपअप मेन्यू में आपको मिल जाएगा जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये होता है आपका क्रिएट क्लिपिंग मास्क, इसका शॉर्टकट लिख भी लेना, ऑल्ट कंट्रोल जी इसका शॉर्टकट होता है। यहाँ पे क्लिक करने से क्या होगा, आपकी जो इमेज है वो पीछे वाले कंटेनर के अंदर चली जाएगी, ठीक है। बाद में आप पोजीशन चेंज कर सकते हैं, सिंपल क्लिक करके आपको ड्रैग करना है। आप उसको छोटा बड़ा ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं तो you can use control T, और अब आप यहाँ पे इमेज को बड़ा करो, छोटा करो, पोजीशनिंग जैसे आप चाहते हैं वैसे आप चेंज कर सकते हैं, राइट। कुछ इस तरीके से, मतलब अपने हिसाब से आप उसको मैनेज कर सकते हो।
सर
जी बताओ।
सर कंटेनर कंटेनर का शेप कोई भी हो सकता है जैसे स्टार शेप या फिर कोई और।
हाँ हाँ, स्टार शेप हो सकती है, कोई भी पेन टूल से भी कोई शेप आप बना सकते हैं, कुछ भी।
ठीक है।
It may be text also.
okay.
Okay sir okay sir.
कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो ये हमने इमेज का यहाँ पे प्लेस कराया।
ठीक।
अब फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे इस वाली लेयर के ऊपर, इस वाली लेयर के अंदर किसी दूसरी इमेज को डालना है, तो जिस लेयर के ऊपर आप चाहते हो इमेज आए उस लेयर को बस यहाँ पे क्लिक कर लेना। अब जैसे ये वाली लेयर मेरी क्लिक है, जब मैं फाइल में जाके प्लेस कमांड यूज करूंगा तो वो इमेज इसके ऊपर वाली लेयर पर ही आएगी, क्योंकि प्लेस जब कराते हैं तो लेयर अपने आप बनती है ना, ठीक है। तो मुझे इस लेयर के ऊपर इमेज चाहिए तो मैंने इस लेयर को सिलेक्ट करके रखा हुआ है। जब प्लेस कराएंगे तो इमेज उसी शेप के ऊपर आएगी। फाइल में गए, प्लेस एम्बेडेड किया, जो भी इमेज आपको चाहिए आप उस इमेज को सिलेक्ट करो, प्लेस कराओ, ये इमेज इसी के ऊपर आएगी, इसी के ऊपर, ठीक है। बस आपको क्या करना है, ऑल्ट कंट्रोल जी करना है। एक दूसरा तरीका और बता देता हूँ क्लिपिंग मास्क करने का। जो कंटेंट और कंटेनर वाली लेयर है इसके बीच में आप यहाँ पे आओ और ऑल्ट प्रेस कर लो। क्या प्रेस करना है? ऑल्ट प्रेस करके जब कंटेंट और कंटेनर दोनों लेयर के बीच में आते हैं तो ये एरो डिस्प्ले हो जाता है एक। ये जब ये एरो डिस्प्ले हो तब आप क्लिक कर देना, तब भी क्लिपिंग मास्क हो जाएगा। ऐसे यहीं से क्लिपिंग मास्क हो जाएगा और यहीं से रिलीज भी हो जाएगा। तो एक शॉर्टकट यूज कर सकते हो ऑल्ट कंट्रोल जी, और एक दूसरा ऑप्शन ये है ऑल्ट के साथ बस आपको क्लिक करना है, तब भी क्लिपिंग मास्क हो जाएगा। बाद में आप इमेज को अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। कंट्रोल टी करो, रोटेट करना है इमेज को, छोटा करना है, बड़ा करना है, जैसे चाहे वैसे मैनेज कर सकते हैं, एंड then press enter. समझ आ रही है बात? तो ये भी आपका एक Collage बन जाएगा। हर एक शेप के अंदर आप अलग अलग इमेज लगा सकते हो, है ना। अब ये कुछ भी हो सकता है, जैसे मैंने सर्कल बनाया, आप सर्कल बना के उसको चार तरफ रोटेट करा सकते हो, ठीक है। तो ये तो एक लेआउट है, लेआउट बना लेना, एक डिजाइन जैसा चाहो वैसे डिजाइन बना सकते हो। बाद में इमेजेस को इसमें आप डाल सकते हैं। मुझे फॉर एग्जांपल इसके अंदर इमेज को डालना है तो मुझे इसको सिलेक्ट कर लेना है, बस यहाँ पे मैं क्लिक कर दूंगा। फाइल में जाएंगे, प्लेस कमांड यूज करेंगे, कोई भी इमेज आप यहाँ से ले लें, इसको आप प्लेस कराएंगे और इसको आपको क्या करना है, ऑल्ट कंट्रोल जी कर दो, इमेज इसके अंदर आ जाएगी। कंट्रोल टी से आप उसको रोटेट कराओ, इमेज को बड़ा छोटा करके आप अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सकते हो। इसको हम कुछ ऐसे यूज कर सकते हैं। ये क्लियर है, बात समझ में आ रही है? सारी शेप्स के अंदर आपको इसी तरीके से इमेज लगानी है, ये आपका एक Collage तैयार हो जाएगा। डन। दो तरीके हो गए Collage बनाने के, एक सिंपल ऐसे बना सकते हैं, शेप्स पूरा एक लेआउट तैयार कर लो, पहले डिजाइन बना लो, फिर उसके अंदर इमेजेस लगा दो। एक तीसरा तरीका है, हम किसी टेक्स्ट के अंदर भी इमेज को लगा सकते हैं, राइट। तो यानी कि हम यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हैं। पहले टाइप टूल ले लो, क्लिक कर लो, जो भी आप टाइप करना चाहते हैं बच्चों के लिए, जैसे हम बना रहे हैं, जैसे बेबी मैंने लिखा, कंट्रोल टी किया, यहाँ पे क्लिक करके इसको मैंने ड्रैग कर लिया है। फॉन्ट बोल्ड होना चाहिए क्योंकि इमेज इसी के अंदर विजिबल होगी ना, तो जितना बोल्ड फॉन्ट होगा, जितना वाइड होगा, उतनी ज़्यादा इमेज रिवील होगी हमारी, राइट। अब यहाँ पे इमेज को, अच्छा एक चीज़ ये भी है कि एक कंटेनर के अंदर मल्टीपल कंटेंट डाल सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे एक सर्कल के अंदर इमेज आई है तो ऐसा नहीं है कि इसमें एक ही इमेज रहेगी, मल्टीपल इमेजेस डाल सकते हैं एक ही कंटेंट के अंदर, राइट। तो अब जैसे ये एक ही कं-, एक ही कंटेनर है हमारे पास, हम फाइल में जाते हैं, प्लेस करा लेते हैं यहाँ से किसी भी इमेज को। फॉर एग्जांपल यहाँ से ये इमेज को हमने प्लेस कराया, ये इमेज मेरे पास आ गई। अब इसको क्या करना है, क्लिपिंग मास्क करना है। क्लिपिंग मास्क करने के लिए क्या करेंगे जी, ऑल्ट कंट्रोल जी हमने कर दिया, ये क्लिपिंग मास्क हो ये इमेज। तो एक एक लेटर के अंदर आप चार इमेजेस भी लगा सकते हो, पांच भी लगा सकते हो, वो कोई इशू नहीं है, ठीक है। एक ही कंटेनर में मल्टीपल इमेजेस को लगा सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे ये देखो, जैसे ये इमेज को मैंने लगाया, आपने कभी-कभी देखा होगा कि जैसे इमेज है, कुछ इमेज का पार्ट क्लिपिंग मास्क हो रखा है और कुछ पार्ट उसका इमेज का बाहर से भी, बाहर से भी दिखाई दे रहा है, राइट। तो देखो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ऑल्ट कंट्रोल जी मैं वापस कर लेता हूँ। फिलहाल मैं ओपेसिटी कम करके इसकी पोजीशन में एक बार देख लेता हूँ किस तरीके से इमेज रहने वाली है। कंट्रोल टी मैंने किया, इमेज को थोड़ा सा मैंने छोटा किया। फॉर एग्जांपल ये इतनी इमेज मुझे यहाँ से बाहर निकालनी है, ये इतना पार्ट मैं इमेज का बाहर की तरफ देखना चाहता हूँ। क्लियर है बात? तो वापस से इसकी ओपेसिटी हमने हंड्रेड यहाँ पे कर दी है। इसी की एक डुप्लीकेट कॉपी बनानी है। इसकी क्या करनी है, इसकी बनानी है एक डुप्लीकेट कॉपी। डुप्लीकेट कॉपी कैसे बनाएंगे, control J करके, कंट्रोल जे,
Alt and drag, alt.
Control J.
हाँ
Sir sir alt press करके भी तो ड्रैग करेंगे तो एक कॉपी बन जाएगी।
ऑल्ट के साथ ड्रैग करेंगे तब भी डुप्लीकेट कॉपी बनेगी, बट क्या होगा उससे पोजीशन तो हिल जाएगी ना, उससे क्या होगा, उससे पोजीशन हिल जाएगी।
Okay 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 okay. Yes sir. ठीक है, कंट्रोल जे।
हाँ कंट्रोल जे करने से, कंट्रोल जे, तो मैं इसको क्या करूंगा, कंट्रोल जे में कर दूंगा, डुप्लीकेट कॉपी एक हमारी बन गई है, राइट।
अब जो नीचे वाली इमेज है इसको तो मैं ऑल्ट कंट्रोल जी कर दूंगा, कोई इशू नहीं है। ये इमेज मेरी क्लिपिंग मास्क हो गई है नीचे। ऊपर वाली जो इमेज है इसमें मुझे सिर्फ इसका फेस फेस चाहिए, है ना, ऊपर दिखाने के लिए, बाकी और कुछ मुझे नहीं चाहिए। तो ऊपर वाली लेयर के ऊपर मैं क्या करूंगा, सिलेक्शन बना के बाकी एरिया कट कर दूंगा। लेकिन अभी ये लेयर हमारी है स्मार्ट ऑब्जेक्ट, राइट, और स्मार्ट ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई भी सिलेक्शन काम नहीं करता है, तो हम राइट क्लिक करके पहले इस इमेज को बना लेंगे, रास्टराइज कर लिया हमने। अब इसका बनाता हूँ मैं सिलेक्शन, तो क्विक सिलेक्शन टूल हमने लिया और यहाँ पे सिंपल क्लिक करके ऐसे ड्रैग कर देंगे। बस इतना पार्ट मुझे इमेज का चाहिए। This one selection ले लेते हैं। सिलेक्शन हमें थोड़ा सा ठीक करना है। शिफ्ट के साथ, शिफ्ट के साथ क्या होता है, शिफ्ट के साथ सिलेक्शन हो जाता है हमारा ऐड।
Add add.
तो ये मैंने कुछ इस तरीके से इसको सिलेक्शन को ऐड किया। एक्स्ट्रा पार्ट निकल जाएगा तो ऑल्ट के साथ माइनस कर लोगे, बाकी शिफ्ट के साथ सिलेक्शन हमारा ऐड होगा। इतना पार्ट मैंने सेलेक्ट कर लिया, राइट। अब बाकी का पार्ट मुझे यहाँ पे नहीं चाहिए, तो मैं अभी इसको मैं दिखाता हूँ। कंट्रोल शिफ्ट आई मैंने किया, इन्वर्स किया और इसको डिलीट कर दिया, ठीक है। हमने सिर्फ जो एरिया बाहर निकालना था उसकी एक कॉपी बना के रखी है, कंट्रोल डी। और ये नीचे वाली लेयर को हमने क्या करके रखा हुआ है, क्लिपिंग मास्क करके रखा हुआ है, और ऊपर से ये वाली इमेज हमारे पास यहाँ पर आ जाएगी। समझ में आ रही है बात? तो ऐसा लगेगा कि इमेज में आधा पार्ट क्लिपिंग मास्क हो रखा है इमेज का और आधा थोड़ा सा पार्ट उसका बाहर निकल रहा है, राइट। अब यहाँ पे भी ये वाला पोर्शन मुझे नहीं चाहिए, इसमें डिलीट करना है, तो मैं क्या करूँगा जी, यहाँ पे चले जाते हैं हम टेक्स्ट वाली लेयर के ऊपर, मैजिक बैंड यूज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये वाला एरिया सेलेक्ट हो जाएगा। कंटीजियस को मैं ऑन करूंगा तो सिर्फ ये वाला एरिया होगा, बाहर वाला एरिया सेलेक्ट नहीं होगा, है ना। ये एरिया सेलेक्ट हो गया। वापस आ जाते हैं अपनी लेयर के ऊपर और यहाँ पर इसको करना है डिलीट। ये वाला पोर्शन मुझे नहीं चाहिए और ये वाली लेयर भी मैं ऑन कर दूंगा, तो ये कुछ इस तरीके से डिस्प्ले होगा। समझ आ रही है बात? ये एक्स्ट्रा पार्ट इमेज का है, ये वाला हमें नहीं चाहिए।
वापस
हाँ जी बताइए, कोई कुछ कह रहा है बच्चा?
हाँ सर आप अ, वापस से और एक बार दिखा सकते हो कैसे किया आपने? लाइक, देखते
कौन सा वाला समझ में नहीं आया बताओ।
नहीं वो जो आपने जैसे वो कट किया ना लाइक बी के उधर से, उस एरिया से।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है।
हम्म
तो ये देखो अभी यहाँ पे ये कुछ ऐसे आ रखा था, ठीक है। ये वाली इमेज मैंने क्लिपिंग मास्क की हुई, अभी मैंने उसको हाइड कर दिया। ये मेरे पास एक इमेज है, ठीक है, ये इमेज है, बट इस इमेज में ये वाला जो पार्ट है बी का, इतना पार्ट मुझे डिलीट करना है ना।
हम्म हम्म
इतना पार्ट डिलीट करने के लिए अभी मुझे बाहर से ऊपर से तो पता चलेगा नहीं कितना एरिया है, है ना।
यस यस हाँ।
तो मैं कहाँ गया, टेक्स्ट वाली लेयर के ऊपर गया मैजिक बैंड मैंने यूज किया। मैजिक बैंड क्या करता है, सेम कलर में सिलेक्शन बना देता है। तो जब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो ये वाला एरिया सेलेक्ट हो जाएगा,
हम्म, सही।
ये वाला एरिया सेलेक्ट हो जाएगा, राइट।
ओके, हम्म,
यहाँ पर आ गए, ये लेयर मैंने सेलेक्ट करी यहाँ पे। तो अब ये वाला एरिया मुझे क्या करना है, डिलीट करना है। सिलेक्शन तो मेरा बन गया ना, और डिलीट करना है इस इमेज को, तो ये इमेज सेलेक्ट रहेगी।
हाँ हाँ।
बस मैं यहाँ से कीबोर्ड से डिलीट कर दूंगा तो ये पार्ट डिलीट हो जाएगा। क्लियर है?
हम्म, हाँ हाँ ठीक है ठीक।
कंट्रोल डी, डी सेलेक्ट कर लिया। बाकी इस इमेज को हम वापस से ऑन कर लेते हैं। अब इस इमेज के अंदर भी, इस वाली इमेज में भी ये वाला पार्ट फॉर एग्जांपल ए में आ रहा है जो कि मुझे नहीं चाहिए, है ना। तो यहाँ पे भी सिलेक्शन बना के डिलीट करेंगे, बट डिलीट करने से पहले राइट क्लिक करके इसको क्या करना पड़ेगा, रास्टराइज करना पड़ेगा। अब ये सिलेक्शन कैसे बना सकते हो, हम पॉलीगोनल लासो टूल ले सकते हैं। पॉलीगोनल क्या करता है, सीधी सीधी लाइन बनाता है। ये बन जाएगा आपका सिलेक्शन। यहाँ से कर देंगे इसको डिलीट, कंट्रोल डी से डी सिलेक्ट मैंने कर लिया। समझ में आ गई बात, ये हो गया है जी, क्लियर है। अब इसी तरीके से मल्टीपल इमेजेस आप ले सकते हैं। आपको कोई दूसरी इमेज भी चाहिए, आप फाइल में जाएं, आपको प्लेस करना होगा, कोई भी दूसरी इमेजेस आप सेलेक्ट कर लो, यहाँ पे प्लेस करा दो, ठीक है। और इसको भी इसके अंदर क्या करना है, alt control G, clipping mask आप इसको भी करा दें ऐसे करके। क्लियर है। इस इमेज को भी आप कुछ ऐसे ही रखना चाहते हैं तो पहले पोजीशन मैंने यहाँ पे रख ली है, इसी को मैं क्या कर लेता हूँ जी, कंट्रोल जे कर लेता हूँ, ठीक है। एक इमेज क्लिपिंग मास्क हो गई है हमारी। दूसरी वाली जो इमेज है इसको भी क्या करेंगे, पहले रास्टराइज करना पड़ेगा और इसमें हमें क्या चाहिए, सिर्फ फेस फेस चाहिए ना। तो हम क्या करेंगे, क्विक सिलेक्शन टूल हमने लिया, इमेज का बस इतना पोर्शन मुझे चाहिए, ये मैंने सिलेक्ट कर लिया है यहाँ से, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ पे क्या करूँगा, कंट्रोल शिफ्ट आई कर देंगे, सिलेक्शन इनवर्स हो जाएगा, इसको डिलीट कर देंगे। कंट्रोल डी से डी सिलेक्ट हो गया, तो ये इमेज कुछ इस तरीके से विजिबल हो जाएगी। समझ आ रही बात? मतलब इमेज का कुछ पार्ट अंदर आ रहा है, क्लिप हो रहा है और ये कैप इसकी बाहर निकल रही है। समझ पा रहे हो बात को? तो ये इल्यूजन हम ऐसे जनरेट कर सकते हैं। अब इस इमेज को भी राइट क्लिक करके करेंगे रास्टराइज। ये वाला पोर्शन मुझे नहीं चाहिए, यहाँ पे हमने बनाया एक सिलेक्शन और इसको किया डिलीट, कंट्रोल डी कर लेते हैं। इस इमेज का पार्ट इधर भी आ रहा है तो लासो टूल हम ले सकते हैं, सिंपल ये बस इसका सिलेक्शन बना दो और इसको कर दो डिलीट। क्लियर है? ये लेयर भी हमारी क्या हो गई, ये लेयर भी हमारी डिलीट हो गई है।
तो ये तरीके हो गए कोलाज बनाने के। एक क्या हो सकता है, एक सिंगल इमेज को भी हम एक कोलाज का लुक दे सकते हैं। देखो किस तरीके से करना पड़ेगा उसको। आ, एक इमेज हम ओपन कर लेते हैं यहाँ से। ये इमेज मैंने ओपन की, एक्स्ट्रा पार्ट हटा देते हैं, क्रॉप टूल लिया, इसको मैंने यहाँ से कर दिया क्रॉप, जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो मुझे नहीं चाहिए। ठीक है, हम बनाएंगे एक रेक्टेंगल मैंने बनाया, ये एक रेक्टेंगल यहाँ पे मैं बना देता हूँ कुछ ऐसे। कंट्रोल जे क्या, कंट्रोल जे से क्या होगा, कंट्रोल जे से क्या होगा, कॉपी बनेगी, कॉपी। कंट्रोल जे से कॉपी बन गई। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे स्ट्रोक और शेडो डालना है। स्ट्रोक और शेडो डालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हम राइट क्लिक कर देते हैं, पेस्ट लेयर स्टाइल कर देते हैं, क्योंकि हमने लेयर स्टाइल को कॉपी किया हुआ था वहाँ पे, तो यहाँ पे हमने उसको क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया है। थोड़ा सा इसके हिसाब से थोड़ा सा मैनेज कर लेते हैं, डबल क्लिक करके हम उसको इफेक्ट को कंट्रोल कर ही सकते हैं। तो स्ट्रोक को क्या करते हैं, स्ट्रोक का साइज थोड़ा सा बढ़ाया हमने और ड्रॉप शेडो को, ड्रॉप शेडो को थोड़ा सा और शिफ्ट कर कर लेते हैं कुछ ऐसे। डन। साइज के थ्रू उसको थोड़ा सा ब्लर ब्लर कर सकते हैं। ये हो गया, इसको करेंगे ओके, ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। डन, मतलब एक फ्रेम अलग लगे लगेगा वो। ठीक है, इसी तरीके से हमें करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ, एक एक रेक्टेंगल यहाँ बना देते हैं। ये रेक्टेंगल बनाया, कंट्रोल जे किया। अब क्योंकि मैंने इसको मॉडिफाई किया है तो दोबारा से राइट क्लिक करके क्या कर लेते हैं, कॉपी लेयर स्टाइल, और इसके ऊपर आके राइट क्लिक करके क्या करेंगे, पेस्ट लेयर स्टाइल्स। ठीक है, इस इमेज के ऊपर आ गए, दोबारा से यहाँ पे मैं एक फ्रेम कुछ ऐसे बना देता हूँ, एक रेक्टेंगल बनाया, कंट्रोल जे किया, राइट क्लिक करो, पेस्ट लेयर स्टाइल कर लो। ठीक है, यहाँ पर आ जाते हैं दोबारा से, फिर मैं यहाँ पे एक रेक्टेंगल कुछ ऐसे बना देते हैं, कंट्रोल जे किया, इसको राइट क्लिक किया और पेस्ट लेयर स्टाइल। एक फ्रेम में कुछ ऐसे बना लेता हूँ यहाँ पे, कंट्रोल जे करो, राइट क्लिक करो, पेस्ट लेयर स्टाइल कर दीजिए।
मतलब ऐसे अलग अलग फ्रेम टाइप से हम कुछ बना सकते हैं इमेज में से। क्लियर है बात? अच्छा, अब बाद में देखो क्या कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अब एक एक फ्रेम को थोड़ा अलग अलग दिखाने के लिए पीछे जो इमेज है हमारे पास, इसको हम या तो हाइड करके आप पीछे एक न्यू बैकग्राउंड कोई भी कलर डाल दो, वाइट या जो भी कलर आपको चाहिए, है ना, कुछ इस तरह का यूज कर सकते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हो, पीछे वाली जो इमेज है उसको कंट्रोल यू करके हम कर सकते हैं ग्रे, डीसैचुरेट कर देंगे उसको कुछ इस तरीके से। तो ये एक कोलाज का लुक आपको मिल जाएगा, कोलाज की तरह इमेजेस मिल जाएंगी। इसमें भी अगर आपको कुछ अलग अलग करना है तो कंट्रोल यू करके आप कलर अलग अलग भी चेंज करके रख सकते हो। जी समझ में आ रही है बात आप लोगों को?
Yes sir.
हाँ हाँ सर।
तो ये आपका पहला असाइनमेंट है कोलाज। तीन चार तरीके मैंने आपको बता दिए हैं कोलाज बनाने के। कोलाज होता है कलेक्शन ऑफ इमेजेस। अब उसको आप अलग-अलग तरीके से आप शो कर सकते हो। क्लियर है जी? किसी बच्चे का कोई कोई डाउट, कोई क्वेश्चन है किसी का? ठीक है जी, क्लियर है। ओवर करें अभी के लिए।
जी।